Dragon ball universe के अंदर Omni king सबसे ज़्यादा पावरफुल कैरेक्टर है। Omni king ने छह यूनिवर्सेस को केवल इसलिए इरेज कर दिया क्योंकि Omni king के अकॉर्डिंग यूनिवर्सेस के नंबर कुछ ज़्यादा थे, तो Omni king ने कुछ यूनिवर्सेस को कम करने के लिए कुछ यूनिवर्सेस को टोटली वाइप आउट कर दिया था। तो अब अपने माइंड में यह क्वेश्चन उठता है कि क्या ड्रैगन बॉल यूनिवर्स के अंदर Omni king के भी बियॉन्ड कोई कैरेक्टर एग्जिस्ट करता है? क्या ड्रैगन बॉल यूनिवर्स के अंदर कोई ऐसी पावर है जो कि इवन Omni king के भी बियॉन्ड हो? अगर इस बारे में थोड़ा सोचा जाए तो अपने माइंड में केवल एक ही कैरेक्टर पॉपअप होता है और वो है Dragon God Zalama. Dragon God Zalama एक ऐसा कैरेक्टर है जो कि Omni king के किए हुए सभी डैमेज को सेकंड्स के अंदर अंडू कर सकता है। वैसे तो अपन ने अभी तक zalama को ड्रैगन बॉल की सीरीज के अंदर देखा नहीं है, उसके बारे में अपन ने अभी तक केवल सुना है कि इसने आज से काफ़ी टाइम पहले सुपर ड्रैगन बॉल्स को क्रिएट करके उन्हें यूनिवर्स सिक्स एंड सेवन के अंदर फैला दिया था। सुपर ड्रैगन बॉल्स का क्रिएट होना शायद ड्रैगन बॉल यूनिवर्स के अंदर हुए सबसे पहले कामों में से एक है। zalama ने एक ऐसी ड्रैगन बॉल का सेट क्रिएट किया है जिनसे आप जो चाहे वो मांग सकते हैं और आपकी वो विश बिना किसी डाउट के कंप्लीट हो जाएगी। सुपर ड्रैगन बॉल्स के द्वारा एक ऐसा ड्रैगन क्रिएट होता है जिसके पास ऑलमोस्ट लिमिटलेस पावर है। गोल्डन शेनरॉन की पावर को अभी तो मेजर करना अपने लिए टोटली इम्पॉसिबल है और जब गोल्डन शेनरॉन विश को फुलफिल कर देता है तो ये super dragon balls universe six and seven के अंदर बिखर जाती है। वैसे यहाँ पर यह थोड़ी अजीब बात है कि सुपर ड्रैगन बॉल्स केवल यूनिवर्स सिक्स एंड सेवन के अंदर स्कैटर होती है। ड्रैगन बॉल यूनिवर्स के अंदर जब Omni king को पहली बार दिखाया गया था तब Omni king पावर के मामले में एकदम टॉप पर स्टैंड करता था और टेक्निकली होने को तो अभी भी Omni king एकदम टॉप पर ही है, बट Omni king टॉप पर केवल और केवल अपनी डिस्ट्रक्टिव पावर की वजह से है। अगर डिस्ट्रक्शन के अलावा अपन किसी और चीज़ को बेस मानकर Omni king को कंपेयर करने की कोशिश करें तब I think Omni king हर मामले में टॉप पर नहीं होगा, क्योंकि Omni king की डिस्ट्रक्टिव पावर के अलावा अभी तक अपन ने उसकी किसी और पावर को नहीं देखा है। Omni king grand priest की तरह नहीं है जो कि revive, create and destroy almost सब कुछ कर सकता है। zeno की केवल अपन ने एक ही पावर को देखा है और वो है डिस्ट्रॉय करने की पावर। साथ ही Omni king जिस भी चीज़ को डिस्ट्रॉय करता है वो एक्चुअली में एग्जिस्टेंस से टोटली वाइप आउट हो जाती है। मतलब Omni king के हाथों इरेज होने के बाद ना तो कोई स्नेक वे होगा और ना ही कोई आफ्टर लाइफ। Omni king की पावर से इरेज होने के बाद आपके पास केवल रिवाइव होने का एक ही ऑप्शन बचता है और वो है the super dragon balls. Tournament of power के बाद जब एंड्रॉयड 17 ने सभी यूनिवर्सेस के साथ फ्रॉस्ट को विश बैक किया था तब Super shenron ने बिना किसी प्रॉब्लम के पल भर के अंदर सब कुछ एकदम रिस्टोर कर दिया था। Super shenron बाकी के शेनरॉन से एकदम हटके है। ये बाकियों की तरह विश को सुनने के बाद उस पर सोचता नहीं है कि ये मेरी पावर के अंदर है और ये मेरी पावर के बियॉन्ड। Super shenron किसी भी विश को सुनने के बाद उसे पल भर के अंदर कंप्लीट कर देता है।
That's why इस ड्रैगन की पावर ऑलमोस्ट लिमिटलेस है। तो अब यहाँ पर अपने माइंड में एक क्वेश्चन आता है कि इस ड्रैगन को एक्चुअली में एक zalama नाम के पर्सन ने क्रिएट किया है, और अगर कोई पर्सन एक ऐसा ड्रैगन क्रिएट कर सकता है जिसकी पावर ऑलमोस्ट लिमिटलेस है, तो इस हिसाब से zalama किस लेवल पर स्टैंड करता होगा? क्या zalama भी Super shenron की तरह पावर के मामले में लिमिटलेस है? मे बी zalama पावर के मामले में लिमिटलेस नहीं होगा, but I am sure Zalama knowledge के मामले में तो कम्प्लीटली लिमिटलेस होगा। यहाँ पर इस बात को लेकर आर्गुमेंट किया जा सकता है कि नॉर्मल शेनरॉन माजिम्बू के द्वारा मारे गए लोगों को बड़ी आसानी से रिवाइव कर सकता है, बट इसका मतलब ये नहीं है कि डेंडे माजिम्बू से ज़्यादा पावरफुल है। बट यहाँ पर एकदम डिफरेंट केस है, क्योंकि यहाँ पर केवल लोगों को रिवाइव करने की बात नहीं है। यहाँ पर जो स्केल है वो एक्चुअली में एकदम डिफरेंट लीग से बिलोंग करता है, क्योंकि Super shenron सेकंड्स के अंदर कई यूनिवर्सेस के ट्रिलियंस लाइफ को सेकंड्स के अंदर रिस्टोर करता है। Omni king के द्वारा इरेज किया गया बंदा यार वाकई में काफ़ी अनलकी होगा, क्योंकि Omni king आपकी बॉडी के साथ आपकी स्पिरिट को भी कम्प्लीटली वाइप आउट कर देता है। मतलब उसको रिवाइव करना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है। बट यहाँ पर zalama ने एक ऐसा ड्रैगन क्रिएट किया है जो कि इम्पॉसिबल को भी पॉसिबल कर देता है। तो अब यहाँ पर अगर अपन Super shenron को zeno के अगेंस्ट रख कर देखें तो यहाँ पर अपन एक्चुअली में कोई विनर पिक नहीं कर सकते, क्योंकि अगर एक साइड लिमिटलेस डिस्ट्रक्शन है तो दूसरी साइड लिमिटलेस रिवाइव भी है। वैसे zalama यहाँ पर Super shenron का केवल क्रिएटर है, बल्कि वो खुद Super shenron नहीं है। तो इस पॉइंट पर मे बी Omni king एक लेवल ऊपर जाता है। बाकी आप इस बारे में क्या सोचते हैं let me know in comment box. उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो यार वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करो, एंड अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यार वेट किस बात का कर रहे हो, फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को ऑन कर लो। So thank you so much for watching and I will see you in the next Dragon Ball video. तब तक के लिए गुड बाय।